तो रक्षाबंधन का पर्व आज देश भर में काफी धूमधाम के साथ मनाया जा रहा है और इसी क्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली में बच्चियों से राखी बंधवाई। बड़ी संख्या में स्कूली बच्चियाँ पहुँची, पीएम मोदी को राखी बांधी गई। इस मौके पर बच्चों का उत्साह भी देखते ही बन रहा था और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों में ढेर सारी राखियाँ बंधी हुई नजर आई। तो तस्वीरें आप देख पा रहे हैं जहाँ पर पूरा देश रक्षाबंधन का त्योहार मना रहा है, तो वहीं दूसरी ओर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से न सिर्फ सोशल मीडिया पर रक्षाबंधन की शुभकामनाएँ दी गई, बल्कि छोटी-छोटी बच्चियों से राखी बंधवाते हुए भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नजर आए। तो बच्चियों के चेहरे पर मुस्कान भी, कुछ बच्चियाँ वहाँ पर गुनगुनाती हुई भी नजर आई और बेहद अद्भुत ये नजारा, चूँकि साल में एक बार आता है ये त्योहार और ऐसे में ये जो त्योहार है उसे और ज्यादा खास बना दिया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन बच्चियों के लिए जो पीएम मोदी के पास पहुँची और उनके कलाई पर राखियाँ बांधी। और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने देशवासियों को रक्षाबंधन के पावन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएँ दी। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने एक्स पर पोस्ट किया और लिखा कि देशवासियों को रक्षाबंधन के पावन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएँ। उन्होंने लिखा कि भाई बहन के अटूट प्रेम और स्नेह के इस पर्व पर सभी के सुख और समृद्धि की प्रार्थना करता हूँ। और खबरों में आगे बढ़ेंगे। सीएए नागरिकता पाने वाली महिलाओं ने केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल को राखी बांधी। इन महिलाओं ने पीयूष गोयल के दफ्तर पहुंचकर राखियाँ बांधी। उन्होंने पाकिस्तान मूल की हिंदू बच्ची नागरिकता से भी मुलाकात की। इस छोटी सी बच्ची से मिलकर मंत्री पीयूष गोयल बेहद खुश हुए। इस मौके पर पीयूष गोयल ने कहा कि आज राखी पर्व के अवसर पर आप सभी से मुलाकात करना मेरे लिए बेहद खुशी की बात है। उन्होंने कहा कि भारत अपने पड़ोसी देशों में रहने वाले धार्मिक अल्पसंख्यकों जैसे हिंदू, जैन, सिख धर्म, ईसाई धर्म से जुड़े अल्पसंख्यकों के हित की हमेशा रक्षा करता रहेगा। एक और जहाँ पीयूष गोयल ने राखियाँ बंधवाई तो वहीं रक्षा बंधन पर वीरांगनाओं का सम्मान भी किया गया। प्रदेश में वीरांगनाओं के सम्मान के लिए मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा की ओर से खास दिशा निर्देश दिए गए। वीरांगनाओं ने मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा को राखियाँ भी बांधी। सीएम ने वीरांगनाओं का सम्मान किया, इक्कीस सौ रुपए भी दिए गए, साथ ही साथ शॉल और मिठाई देकर वीरांगनाओं को सम्मानित भी किया गया। तो तस्वीरें उस दौरान की आपको दिखा रहा है जब प्रदेश के मुखिया भजनलाल शर्मा को राखी बांधने के लिए वीरांगनाएँ पहुँची और इस दौरान उनके चेहरे पर मुस्कान, क्योंकि आश्वासन मिला है मुख्यमंत्री की ओर से कि वो कभी खुद को अकेला महसूस ना करें, हर दिक्कत में, हर परेशानी में सरकार उनके साथ खड़ी है।